हलो नमस्ते फ्रेंड्स आज मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के समक्ष कुछ अपनी मन की बाते लेकर कुछ अपनी पास्ट लाइफ की बाते लेकर आ गई हूँ तो यह सोचती हूँ कि पहले शुरुवात मैं करती हूँ मेरी पास्ट लाइफ से तो पास्ट में जब मैं मतलब बच्पन की बाते थोड़ी सी मेरा जो होम टाउन है वो गोंडा है तो गोंडा जो पूरब में पढ़ता है और वहाँ से मेरी स्कूलिंग वग्यरा हुई है सब उसके बाद 12 तक मैंने पढ़ाई करी 12 के बाद फिर यह हुआ कि मैं साइन साइट थी और मैथिमेटिक्स फिजिक्स और केमेस्ट्री मेरे में सबजेक्ट से तो मैंने इंजिनरिंग वग्यरा के फॉर्म वग्यरा भरना शुरू कर दिये थे तो उस समय कोई कोचिंग सेंट सब्सक्राइटर वहां नहीं चलता था गोंडा में और आगे लखनों वग्यरा में भी कुछ जादा नहीं था हाँ इलहाबाद में था तो इलहाबाद में मेरी बुगा रहती थी तो बुगा के हाँ जाकर और मुझे एड्मिशन लेना था कोचिंग क्लास में उड़की वग तो वहीं पर एक भहिया थे उनके टेनेंट थे वह इंजीनिंग कॉलेज में थे वहां पर नासिच में तो उन्होंने कहा कि पढ़ने में अच्छी है और आज कल तो बड़ा सेलेक्शन बहुत टफ हो गया है रुड़की वगयरा में उस समय तो यहीं सब इंजीनिंग कॉलेज मतलब इंजीनिंग के एक्जाम्स होते थे और बड़ा उसमें टफ कमटीशन होते थे और बहुत ही कम बच्चे सेलेक्ट होते थे तो यह था कि चलो भी इसको आगे पढ़ना है और इस तरह से वह एक्जाम वहां दे सकती है न्यू इंजीनिंग कॉलेज है उसमें कोई खास जोनेशन वगेरा नहीं लगेगा सिर्फ एक्जाम क्लियर करना है और आगे की इंजीनिंग के पढ़ाई करनी है लेकिन जब वहां गय तो पता चला कि नहीं डोनेशन थोड़ा बहुत लगेगा तो खेर मेरे पापा ने इंतिजाम कर दिया था तो वहां पे एक ऐसी सा मेरा एक्जैम हुआ तो उसको मैंने पास कर लिया था थोड़ा बहुत उन्होंने जो उनकी मतलब डोनेशन होता है कॉलेज के नाम से थोड़ा बहुत वह था पापा ने वह दिया मेरी फीज भरी मेरे हॉस्टल की फीज भरी तो इस तरह से मेरा वहां इंडमिशन हो गया अच्छा मेरे पापा के साथ मेरी ममी क्यों नहीं गई क्योंकि मेरी ममी पैलाइस हो चुकी थी जब मैं नाइंध क्लास में थी जब मैं नाइंध में पढ़ लए थी नाइन्द का एक्जाम क्लियर किया था फाइनल मतलब एक्जाम जो होता है उसके बाद मम्मी को अटेक आया पैलेसिस का और अचानक से उनका बायांग काम करना बंद कर गया और वो बैट पे हो गई तो अब उसी पर वो एक साइड उनका मतलब राइट साइड काम करता था लेफ्ट साइड बिलकुल काम नहीं करता था तो यह सिचुएशन मम्मी की हो गई थी तो मम्मी खैर नहीं जा पाई थी पापा के साथ पापा यह मुझे लेकर गयते नासिक वग्यरा तो वहां काफी इंटीर में कॉलेज था वो तो बहुत जादा उसमें फीज वग्यरा नहीं थी खैर हो गया एडमिशन मेरा तो फर्स्ट यह की जो मतलब वो थी फीज वही काफी थी उसमें अभी त्री यह और मुझे कम्प्लीट करने थे वहां पर अच्छा मेरे पापा जो थे वो कोई बिल्जन स्बैन यह टाइप तो थे नहीं मतलब वो एक साधारण सी नौकरी करते थे एजुकेशन की एजुकेशन डिपार्टमेंट में थे तो उनकी कोई उपर की आमदनी नहीं थी कि बिजन सोगेरा कर रहे हो या कुछ भी जो उन्होंने जमा किया था पैसे वैसे थोड़े बहुत वही थे मेरे थी जो कि मुझसे बड़े हैं तो एक तो बीच वाले ब्रदर की खैर्ट हो चुकी है एक सबसे बड़े वाले और सबसे छोटे वाले हैं तो वो लोग भी लगनों में सेटल्ट हैं अच्छा मैं सबसे छोटी थी तो अब जो थोड़ा बहुत कर चुब लोग अपना लाइफ व नहीं था सिर्फ मेरा ही वर्डन था कि भी चलो इनको आगे जो कुछ करना है पढ़ना लिखना है और जो कुछ भी अशादी वगएरा तो सिर्फ यही मेरी लाइबिल्टी पापा के पास रह गई थी अच्छा मम्मी मेरे थोड़ा पहलाई तो जरूर थी लिकिन माइंड से वो थोड़ा सा काम लेती थी तो उनको पते नहीं क्यों अखर रहा था कि मतलब नहीं भेजो उसको इंजिन दिंग वगएरा क्या करेगी यहीं से एक्जाम देखके पढ़ाई वड़ाई ऐसे आगे की करे मतलब ग्रैजुएशन वगएरा करे बीस्सी वगएरा तो जब मैं चली गई वहां पर फाइनल रहने फर्स्ट यर का अपना स्टडी कंप्लीट करने तो मम्मी यहां पर बहुत रोती थी गोंडा में उसको ले आओ ले आओ पापा को बहुत मतलब एक तरह से परिशान ही करती थी अब क्या कह सकते हैं एक बीमार इंसान एक बच्चे के समान ह हो जाता है तो खैर पापा समझा देते थे नहीं बहुत खुश है वहां पढ़ाई कर रही सब कुछ अच्छा कभी पापा जब बीच में आते थे जैसे मतलब मेरा हाल चाल लेने मेरा बैंड का काउंट वगरा ठीक करने उसको उसमें पैसे वगरा डालने तो मम्मी का अच्छा उनकी बातों से हम भी मतलब थोड़ा सा अंदर से मेरे अजीब सा होता था होम सिखने सी होने लगी थी मुझे कि पढ़ाई जीवन का सबसे बड़ा लक्ष नहीं होता है परिवार होता है लोग होते हैं सब कुछ होता है लेकिन वह जमाना कुछ और था ना वहां उस समय क्या था उसमय यूवी में इतना डेवलपमेंट नहीं था इतने प्राइवेट कॉलेजेज ही नहीं थे खेर उस समय तो प्राइवेट कॉलेजेज के लिए लोग इधरी बॉंबे डैली वगरा जाते थे अब वो तो बॉंबे के पास है नासिक और वो भी उसमें जो तो मेरा मन बहुत बैट जाता था जब पापा इस तरह कहते थे मम्मी मार रो रो के बुरा हाल कर देती हैं पापा भी बोल गए अपना सोचे कि मेरी बेटी तो स्ट्रॉंग है लेकिन बेटी तो बहुत ही अंदर से बहुत ही टिमिड निकली मुझे इतना मतलब अंदर से हूम सिखनेस ही हो गई और फर्स्ट यर के एकजाम में मतलब पढ़ाई भी मेरा मनी नहीं लग रहा था बिलकुल एकदम एक्षा नहीं करती थी पढ़ने की वैसे भी मैं हिंदी मीडियम से थी हिंदी मीडियम की स्टूडेंट थी तो अब जो सारी बुक्स थी वह सारी इंग्लिश मीडियम की थी सब कुछ जो हिंदी में पढ़ा मैंने सब कुछ इंग्लिश में पढ़ना था तो थोड़ा उस पे ज्यादा ध्यान भी देना पढ़ता था और कॉंसेंट्रेशन मेरा समली जी हंडर में 20% रह गया था अब उस 20% कॉंसे कॉंसेंट्रेशन में क्योंकि मेरा जो वागई का कॉंसेंट्रेशन था इती परसेंट वह अब लॉस्ट हो चुका था तो मेरे फस्ट ये का फस्स सेमेस्टर का एक्जाम बहुत ही घटीया रिजल्ट आया मेरा करीब 10 10 आ 11 पेपर से उसमें से मैंने 4 खुर सीख lodge करें थे तो पापा को फिर पता है गरमें वो बता था कि नहीं बिताए को ये पता नहीं थी और मम्मी को बताने से कोई फायदा नियों तो खु़री चाहरे थी कि रूधा नहीं नहीं हुद चाहरें तो कोई बात नहीं का चलो कोई बात नहीं आगे मेहनत करो आगे का सेंड्स के एक्जाम में अपना अच्छा निकालना तो यह इसका कवर हो जाएगा फर्स समेस्टर का लेकिन अब मेरी स्थिति बदल चुकी थी एक तो मेरा पढ़ाई में मन नहीं लग रहा था तो मेरे अम्मी की सबकी याद अलग सताने लगी अच्छा पढ़ाई मुझे एक तरह से बोच लगने लगी मुझे लगा कि यहां किस जेल में मैं आ गई हूं मुझे कोई निकाल ले यहां से